हाँ जी, तो अब हम आ, जो क्वेश्चन आप अपने सामने स्क्रीन पर देख रहे हो, तो प्रैक्टिस के लिए अभी हम कुछ क्वेश्चंस को करेंगे आज की क्लासेस में, क्योंकि जिस क्वेश्चन को आप एग्जाम में फेस करने वाले हैं जो एप्लीकेशन बेस्ड होगा, तो वहाँ पर आपके सामने हमें उसको मैट्रिक्स में अरेंज करना चैलेंज होगा। वहाँ पर हमारे पास में कैलकुलेशन चैलेंज नहीं होना चाहिए, इसलिए कैलकुलेशन को पहले हम दो चार सवालों की प्रैक्टिस अच्छे से कर लेते हैं ताकि आगे चल करके ये चीजें हमारे लिए कोई इश्यू क्रिएट ना करें। ठीक है, तो चलिए, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं तो आपके पास में क्या है, A bracket B plus C. इसका क्या मतलब है कि सबसे पहले आप जो है ए और A matrix bracket B plus C, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ए मैट्रिक्स जैसा कि आपको पता है कि क्या है, मैं कलर थोड़ा चेंज करता हूँ इससे आप डिफरेंशिएट कर पाओगे। ए मैट्रिक्स क्या है आपको पता है, one three two four, A matrix आपका हो गया, and bracket B plus C matrix, तो बी मैट्रिक्स क्या है आपका one two zero and minus three, B plus C matrix, तो सी मैट्रिक्स आपका क्या है, सी मैट्रिक्स है one minus one zero and one and bracket close. तो डियर स्टूडेंट, आप हमेशा कैलकुलेशन के आप नियम को जानते हैं और समझते भी हैं कि पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, तो ब्रैकेट को सॉल्व करोगे तो ब्रैकेट, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आपका एडिशन, तो सबसे पहले हम एडिशन करेंगे यहां पर, तो वन टू थ्री फोर, पहले ब्रैकेट में काम करेंगे तो आप ऐड करेंगे वन और वन, आपके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स पे काम होता है, जो कि आप लास्ट क्लास में इस बात को आप अच्छे से समझ भी चुके हो। हाँ जी बिल्कुल तुषार, बिल्कुल डेमो क्लास मिलेगी कैट की। मैं आज आपका ही जो बिजनेस मैथ्स का फोल्डर है, ठीक है, उसी के अंदर ही मैं आ, कैट का एक डेमो डाल देता हूं, तो आपको इसी में ही मिल जाएगा। ठीक है जी, बहुत सारे शॉर्टकट तरीके हैं, क्योंकि आ, कैट के एग्जाम में बहुत ही कम टाइम में आपको सॉल्व करना होता है। अगर कैट का एग्जाम ऐसा है कि आपको 106 106, मान लो कि आपकी कैलकुलेशन इतनी फास्ट होनी चाहिए कि आप इसको कैलकुलेशन करें तो आप किस तरीके से करें, तो आप इसकी कैलकुलेशन कुछ इस तरीके से करें, तो इसमें आपका टाइम बहुत बच जाएगा। और इसमें मैंने कुछ कुछ भी नहीं करा, इसमें मैंने मैंने क्या करा, तो 106 106, तो यहां पर मैंने क्या करा, इसमें 6 ऐड कर दिया, तो ये 112 हो गया। 106 में 6 ऐड कर दिया, 112 हो गया। इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, बस बड़े साधारण तरीके से मल्टीप्लाई कर दिया। ये सारी चीजें आपको वहां पे समझाऊंगा, सिखाऊंगा, चैप्टर, कॉन्सेप्ट, शॉर्टकट, ट्रिक्स किस तरीके से होते हैं, वो सारी बातें हैं। स्क्वायर, स्क्वायर रूट, क्यूब कैसे निकालते हैं, बातें सारी समझेंगे हम। वो कैट में होता है। कैट प्लस गवर्नमेंट जॉब में कोई सा भी आप एग्जाम ले लीजिएगा।
इवन आज के टाइम पे दिल्ली के अंदर मैक्सिमम थाने में जो है स्टूडेंट्स जो है, चाहे कांस्टेबल हो, हेड कांस्टेबल हो, वो यहीं से आपके सामने जिस स्टूडियो में पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर ऑफलाइन बैच में बैठ करके मैक्सिमम बच्चे आज दिल्ली पुलिस में लगे हुए हैं। तो कुछ कैट की प्रिपेयर करने आते हैं, क्योंकि ऐसा होता है ना कि बैंक की प्रिपरेशन अगर आप करेंगे, बैंक पीओ की प्रिपरेशन अगर आप करेंगे, तो क्या होगा कि कैट का एग्जाम बहुत हल्का हो जाएगा आपके सामने। और जनरली यही होता है कि कैट के एग्जाम क्रैक करने वाले स्टूडेंट जनरली क्या करते हैं कि वो बैंक के कोर्स को लेते हैं, क्योंकि अगर बैंक के कोर्स को अगर वो फाइट करेंगे तो कैट उनके लिए बहुत स्मूथली निकलता है। तो ये बहुत सारे एक्सपीरियंस जो लोग हैं जिनके घर में लोग ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, उनका यही गाइडेंस रहता है बच्चों को। चलिए हम इसको क्वेश्चन पे आते हैं। वन प्लस वन क्या हो गया हमारे पास में, वन प्लस वन हमारे पास में हो गया टू, और वन प्लस वन हमारे पास टू और जीरो और हमारे पास में माइनस वन, तो क्या आ जाएगा माइनस वन, टू और जीरो टू और माइनस थ्री प्लस वन, तो क्या हो गया हमारे पास में माइनस टू। क्लियर है जी। अब आपको पता है कि इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। देन अब अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो किस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे, इस बात को समझिएगा। तो सबसे पहले फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम के साथ में मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, और उसी तरीके से एक एलिमेंट का एक एलिमेंट के साथ में, नेक्स्ट एलिमेंट का उस कॉलम के नेक्स्ट एलिमेंट के साथ में। तो वन इंटू टू आपका जो है, वन इंटू टू क्या होगा, टू प्लस और आपका two into two four. Clear है जी। अब ठीक आपका नेक्स्ट कॉलम पे जाएंगी ये चीजें, तो फिर से रो वही रहेगा आपका, जब तक सारे कॉलम खत्म नहीं होते तब तक वही रो रिपीट करेंगे। One into one minus one and plus two into minus two, तो माइनस का फोर हो गया ये आपका, ठीक है जी, क्लियर है। और इस तरीके से यहाँ पर अब हम नेक्स्ट रो पर आते हैं, तो वही, वही फर्स्ट कॉलम, तो three into two six and four into two eight और three into minus one minus three and आपके पास में माइनस का एट हो जाएगा ये। क्लियर है जी। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में क्या आ जाता है सिक्स और हमारे पास में यहाँ पर आ जाता है माइनस फाइव और हमारे पास में यहाँ पर आठ छः चौदह और यहाँ पर आपके पास में माइनस ग्यारह। ये हमारे पास में सबसे पहले अगर हमने लेफ्ट साइड को जो सॉल्व करा हमें ये रिजल्ट मिला। अब हम जो है राइट साइड को जो है हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। क्लियर है जी, समझ गए। तो अब राइट साइड को हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि रिजल्ट हमारे सेम आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। प्रूफ करना ये ए इंटू बी करना है हमें। तो first of all A matrix क्या हमारे पास में, ए मैट्रिक्स हमारे पास में one two three and four and B matrix क्या हमारे पास में, बी मैट्रिक्स हमारे पास में one zero two minus three. अब आइए पहले हम ए इंटू बी कर लेते हैं। तो आइए ए और बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन मैट्रिक्स में वन इंटू वन वन और उसी तरीके से आपके पास में two into two four और वन इंटू जीरो जीरो एंड ये आपके पास में आ गया माइनस का सिक्स और आपके पास में यहाँ पर आ गया थ्री एंड सेकंड एलिमेंट आपका इसके सेकंड से आप करेगा तो ये क्या होगा आपके पास में प्लस एट एंड स्टार्टिंग से फिर आपके जीरो और ये आपके पास में माइनस का ट्वेल्व। तो अगर आप सॉल्व करते हैं इसको तो यहाँ पर आपके पास में है five minus six eleven and minus twelve. A into B है आपके पास में। अब मैं ए इंटू सी कर रहा हूं, ए और सी का इंटू, तो ए मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में, ए मैट्रिक्स हमारे पास में वन, ए मैट्रिक्स हमारे पास में वन टू थ्री फोर और सी मैट्रिक्स हमारे पास में है one minus one, one minus one, zero and one. ये हमारे पास में क्या है, सी मैट्रिक्स है। आइए मल्टीप्लाई करते हैं इसको हम। तो पहले आपके पास में उसी तरीके से जो ये फर्स्ट रो है पहले कॉलम पे जाएगा, तो फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट को मल्टीप्लाई करेगा तो वन एंड आप प्लस करेंगे, देन टू इंटू जीरो आपका क्या जाएगा जीरो। देन आप आगे बढ़ेंगे इसी तरीके से नेक्स्ट कॉलम पे जाएंगे आप, फर्स्ट इंटू ये माइनस वन एंड आपके पास में क्या जाएगा प्लस टू, और इसी तरीके से नीचे आप जाएंगे तो आपके पास में थ्री और आपके पास में ये आपका हो गया जीरो और आपके पास में minus three and plus four. अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो आपका बनता है one one three and one. Clear है? अब आपको क्या करना है, दोनों को एडिशन करना है। दोनों को अगर आप ऐड करते हैं तो क्या आपका रिजल्ट आता है देखते हैं। आइए थोड़ा सा छोटा करता हूं बस। अब मैं क्या करने जा रहा हूं, यहां पर दोनों को ऐड करने जा रहा हूं। दोनों किसको, ए इंटू बी जो हमारा हुआ था वो हमारे पास में क्या मैट्रिक्स था, five minus six, five minus six, eleven and twelve. और हमारे पास में जो बी मैट्रिक्स है, ए इंटू बी हमारे ये रिजल्ट रहा, और हमारे पास में ए इंटू सी का रिजल्ट क्या रहा, ए इंटू सी का रिजल्ट रहा हमारा वन वन थ्री वन। और इसके बीच में कौन सा रिलेशन है, प्लस का रिलेशन है, क्योंकि ए बी का प्रोडक्ट और ए सी का जो प्रोडक्ट है इसके बीच में क्या है हमारे पास में, ए टू टू देख लेते हैं एक बार कहां पे ए इंटू सी, तो आपके पास में थ्री जीरो और ये आपका माइनस थ्री प्लस फोर, ये आपका वन ही होगा। और ट्वेल्व कहाँ लिखा है मैंने, यहां पर माइनस बारह, अच्छा माइनस ट्वेल्व होगा ये, माइनस ट्वेल्व हो गई, साइन गलत कर दिया मैंने, ठीक है जी, क्लियर है, माइनस ट्वेल्व। अब देखिएगा सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में फाइव और वन आपका सिक्स, और ये आपका माइनस फाइव, और आपका यहां पर आपका आ गया फोर्टीन, और यहां पर आपका आ गया माइनस इलेवन। क्लियर है जी। आप अगर चेक करते हैं क्या जो आपके लेफ्ट साइड का जो रिजल्ट रहा आपका कुछ इस तरीके से, और जो आपका राइट साइड का रिजल्ट रहा कुछ इस तरीके से, दोनों रिजल्ट्स क्या रहे आपके, दोनों रिजल्ट आपके इक्वल रहे। तो ये इस तरीके से प्रूफ हो गया। तो बेसिक मैं आपको यहां पर क्या क्या करवा रहा हूं, बेसिक कैलकुलेशन की हैबिट डलवा रहा हूं कि आपको कैलकुलेशन किस तरीके से आपको करना है। जैसे आप ये देखिएगा, ये इक्वालिटीज के ऊपर है। जब भी इक्वालिटीज के ऊपर क्वेश्चन आ जाए तो आपको कैसे करना है उसको जरा समझिएगा। देखिएगा जो आपके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं वो इक्वल होंगे एक दूसरे के, ऑर्डर तो आपका सेम रहेगा। यहां पर आपका ऑर्डर क्या है आपका बताइए, टू और थ्री का ऑर्डर है, यहां भी टू थ्री का ऑर्डर है, ऑर्डर तो सेम रहेंगे दोनों मैट्रिक्स के। तो यहां पर कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स से इक्वल होगा। कैसे, ये देखिएगा, two x minus three y, इसका कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या है, वन है, तो इक्वल्स टू वन, ठीक है। और उसके बाद आपके पास में देखिएगा ये एक्स वाई है ना, तो आप क्या करें एक्स वाई वाले ही टर्म्स को लीजिए, जिससे कि टू वेरिएबल इक्वेशन आकर के आप एलिमिनेशन मेथड से एक वेरिएबल को आप एलिमिनेट कर दें। तो अब एक्स वाई का कौन सा टर्म है आपके पास में, यहां पर एक्स वाई का टर्म है, तो मैं इसको लेना पसंद करूंगा, एक्स प्लस फोर वाई और इसके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट के इक्वल्स टू सिक्स। तो यहां से मैं क्या कर सकता हूं, यहां से मैं एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट कर सकता हूं। अब आप मुझे ईमानदारी से बताएंगे कि आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिसको दो वेरिएबल इक्वेशन सॉल्व करना नहीं आता है। देखिए छोटी छोटी बात बताएंगे आप। हाँ जी, पहले आप मुझे एक इस बात को बताएं, आप सेटिस्फाइड द मैट्रिक्स इक्वेशन, तो यहां पर आपके पास में एक्स वाई जेड की आपको वैल्यूज फाइंड करनी है। आप बताएं टू वेरिएबल इक्वेशन सॉल्व करना आता है, अगर नहीं आता तो मुझे बता दीजिएगा आप। चलिए अब यहां देखते हैं आप, अब आप देखेंगे यहां पर दो वेरिएबल इक्वेशन कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ये जो x के आगे जो आप दो देख रहे हैं इसको बोलेंगे कोएफिशिएंट ऑफ एक्स टू। यहां पर x के आगे कुछ भी नहीं है, तो जब किसी भी वेरिएबल के आगे कुछ भी नहीं होता तो उसका कोएफिशिएंट ऑलवेज वन होता है, इस बात को समझिएगा। यहाँ y का कोएफिशिएंट क्या आपका थ्री एंड यहाँ y कोएफिशिएंट क्या आपका फोर। दो वेरिएबल इक्वेशन आएगा, मतलब दो वेरिएबल हो जिसमें तो दो इक्वेशन की नीड है, जिससे कि आप दोनों वेरिएबल की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखना, चाहे आप एक्स आप चाहे आप एक्स वेरिएबल पे फोकस कर रहे हो, चाहे आप वाई वेरिएबल पे फोकस कर रहे हो, इसके कोएफिशिएंट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तो यहां पर अगर मैं एक्स पे फोकस कर रहा हूं तो इसके कोएफिशिएंट सेम नहीं है, मेरी बात समझिएगा। अगर मैं वाई पे फोकस कर रहा हूं तो इसके भी कोएफिशिएंट सेम नहीं है।
अगर सेम हो जाता है तो बहुत अच्छी बात होती है, अगर नहीं होता तो कोई चिंता का विषय नहीं है, इसको आप इक्वल कर सकते हो। वो आपका अपना अंदाज है, आपका अपना तरीका है। आप चाहो तो इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, पूरे इक्वेशन को। अगर आप पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो आ, कर दोगे लेफ्ट साइड राइट साइड में भी, तो आप देखेंगे, आप बोलोगे सर आप ऐसा क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हो? जी जो चीज मैं लेफ्ट में कर रहा हूं वही काम मैं राइट में भी कर दूं तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हमेशा गणित का ये नियम होता है, इस बात को आप समझिएगा। क्लियर है? आप सब्जी तुलवाने जाते हैं, पुराने वाले तराजू की कल्पना कीजिए, ठीक है। अगर दो किलो वजन इधर रख के दो किलो वजन इधर रख करके फिर आपकी सब्जी तोलेगा तो उससे आपके वेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर मैं टू से मल्टीप्लाई यहां कर दूं, टू से मल्टीप्लाई यहां भी कर दूं, तो मेरे सवाल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इंपैक्ट न्यूट्रल ही रहेगा। क्लियर है? अब यहां पे दो से मल्टीप्लाई करने का फायदा क्या होगा? दो से मल्टीप्लाई करने का फायदा ये होगा कि मेरे पास में ये क्या हो जाएगा, ये मेरे पास में टू एक्स हो जाएगा, ये मेरे पास में एट वाई हो जाएगा और ये मेरे पास में ट्वेल्व हो जाएगा। तो मैंने क्या करा, मेरे लिए बस कुछ भी करके कोफिशिएंट इक्वल करना था जिससे कि इक्वेशन पे कोई इफेक्ट भी ना पड़े। अब मेरे पास में दो इक्वेशन क्या क्या आ गई है, एक तो मेरे पास में यहां पर आ गया टू एक्स, थोड़ा मैं नीचे ही करता हूं इसको, क्या है मेरे पास में two x minus three y equals to one और एक मेरे पास में two x plus eight y equals to twelve. अब देखिएगा, जब आपके पास में कोफिशिएंट आपके पास में इक्वल हो जाए तो ये भी जरूरी होता है कि उनके साइन डिफरेंट हो। तो दोनों के साइन तो सिमिलर ही है, ये भी प्लस है ये भी प्लस है, डिफरेंट होता तो मुझे कुछ खास करना नहीं पड़ता, बट नहीं है तो कोई ये भी चिंता का विषय नहीं है, आप अपनी मर्जी साइन चेंज कर दो। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे चेंज कर सकते हो, फिर मैं सबका साइन चेंज करूंगा ना, फिर मैं लेफ्ट और राइट दोनों हर जगह करूंगा। अब आप क्या करो, इन दोनों इक्वेशन को आप ऐड कर दो, ऐड करने से एलिमिनेट हो जाएगा, माइनस थ्री और ये माइनस का एट है तो माइनस इलेवन वाई होगा इक्वल्स टू ये माइनस इलेवन होगा एंड वाई इक्वल्स टू क्या होगा आपका, वाई इक्वल्स टू आपका वन होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट? डाउट है तो जरा बताएं। तो यहां पर मेरे पास में y की वैल्यू क्या आई, वन। अब आप किसी भी इक्वेशन में आप y की वैल्यू पुट कर दो, वहां से आपको आपकी x की वैल्यू मिल जाएगी। For example two x minus three y equals to one, अगर आप y की वैल्यू वन पुट करते हैं तो two x minus three y की वैल्यू वन पुट करते हैं equals to one and two x equals to क्या हो जाएगा आपका, वहां चला जाएगा आपका तो फोर हो जाएगा ये, एंड x इक्वल्स टू क्या हो गया आपका, टू हो गया। तो आपके पास में x की वैल्यू ये आ गई है। क्लियर है जी, समझे? हर बच्चे को अपना अलग अलग अंदाज होता है सॉल्व करने का। अगर आपके, मुझे मालूम है आपके मन में क्या चल रहा है, मैं उस, चलिए मैं उस बात को भी ले लेता हूं एक बार, हर बात पर चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे हम, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है तो उस बात का भी ध्यान रखना पड़ता है। देखिए जरा, जैसे कि कुछ बच्चे ये प्लान कर रहे थे कि इसको two x minus three y equals to one है और एक हमारे पास में x plus Four y equals to six है। तो कॉफिशिएंट सेम करना है तो कॉफिशिएंट सेम कैसे किया जाए? आप क्या कर सकते हैं, कॉफिशिएंट को इंटरचेंज कर देंगे, जिसके कॉफिशिएंट को इंटरचेंज करेंगे उसका इक्वल हो जाएगा। अगर आप x के कॉफिशिएंट को इंटरचेंज करेंगे, फॉर एग्जांपल वन यहां लिखोगे और फिर आप टू यहां लिखोगे, कॉफिशिएंट इंटरचेंज कर दोगे, फिर मल्टीप्लाई कर दोगे, तो x के कॉफिशिएंट क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। लेकिन बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। लेकिन मेरा मानना है कि y के कॉफिशिएंट को आप सेम करो। क्यों? Y coefficient को इंटरचेंज करो, क्यों? Y का सेम हो जाएगा और y में फिर साइन चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी क्योंकि इसके ऑलरेडी साइन चेंज है। तो कन्वीनियंट क्या रहने वाला है, आप कैसे भी कर लो उससे आपका आंसर फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहां पर आपका फोर आ जाएगा, यहां पर थ्री। अब आप सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, eight x minus twelve y equals to four, and आपके पास में क्या आएगा ये three x plus twelve y equals to eighteen. अब अगर आपके पास अब साइन चेंज करने की नीड नहीं है क्योंकि ऑलरेडी साइन क्या है इसके सिमिलर है। क्लियर? जिसके कोफिशिएंट इंटरचेंज करोगे वही सिमिलर होगा। तो ये आपका जीरो हो गया, ये आपका इलेवन एक्स हो गया और ये आपका ट्वेंटी टू हो गया और x इक्वल्स टू आपका क्या हो गया, टू हो गया। और जैसा कि देखो x इक्वल्स टू टू आपका आया। अब x की वैल्यू आप किसी भी इक्वेशन में रख दो, फॉर एग्जाम्पल आप, तो इसी तरीके से आपके पास में y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y की वैल्यू वन, जैसे मैंने पहले निकाल के ही बता दिया है। मेरी इस बात को समझे आप, तो आपके मन में टू वेरिएबल इक्वेशन को, क्योंकि आगे हमारे ज्यादातर सवाल टू वेरिएबल इक्वेशंस के ऊपर होंगे जब हम लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो प्यारे बच्चे, अभी तो मैंने क्वेश्चन में सिर्फ इसको सॉल्व करना था तो ये बात मैंने बताई आपको, लेकिन अगर आपके लिए ये समस्या है टू वेरिएबल इक्वेशन की तो प्लीज आप मुझे जो है, आप कुछ बच्चे तो लाइव क्लासेस ले रहे हैं, देख लेते हैं। हाँ, यहां पर आप इस बात को बिल्कुल सही कह रहे हो कि कुछ कुछ टाइपिंग में मिस्टेक जरूर हुई है, ठीक है जी, क्योंकि इक्वल मैट्रिक्स है। क्लियर है जी, समझे इस बात को। लेकिन जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम इसको अब क्या करने जा रहे हैं, सॉल्व करने जा रहे हैं। अब सामने देखें जरा, इसी के अकॉर्डिंग अगर हम अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, यहां पर क्या कि अब आपके पास में x और y की तो वैल्यू है, आप यहां पर x y, अब आप क्या कर सकते हैं, आप ये कर सकते हैं कि एक इक्वेशन आपके पास में क्या है, three x plus four w equals to क्या होगा आपका ट्वेंटी नाइन। बस x की वैल्यू रख दो, x की वैल्यू क्या है, टू है ना, तो आप x की वैल्यू क्या रख दोगे, टू, तो plus four w equals to twenty nine, and आगे सॉल्व करेंगे आप four w equals to six करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, तो आपका twenty three and w equals to क्या आ जाएगा ट्वेंटी थ्री बाय फोर। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है जी?
कोई डाउट? तो यहाँ पर आपके पास में क्या था, three x plus four W equals to twenty nine. तो यहाँ पर मैंने x की वैल्यू रख दिया क्या, टू, तो सिक्स हो गया, तो twenty three and w equals to twenty three by four. अब मेरे पास में और क्या हमें बताना है, एक्स वाई डब्ल्यू। अब मेरे पास में और कौन सा वेरिएबल रह गया, मेरे पास में जेड वेरिएबल रह गया। तो चलिए जेड वेरिएबल की वैल्यू यहाँ पर लेते हैं हम, Z minus W, Z minus W equals to minus two, equals to minus two. अब z माइनस डब्ल्यू, डब्ल्यू की वैल्यू क्या है हमारे पास में, twenty three by four, twenty three by four equals to क्या है, minus two, and z equals to क्या आ जाएगा, minus two plus twenty three by four. और आपको पता है आप एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, minus eight plus twenty three by four. Clear है जी। z इक्वल्स टू आपके पास में फिफ्टीन बाय फोर। तो ये आपके पास में z की वैल्यू है, आपके पास में w की वैल्यू है, आपके पास में x की वैल्यू है, आपके पास में y की वैल्यू है। तो इस तरीके से आप यहां पर x y z की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। क्लियर है जी, बात समझ रहे हैं आप? आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब जैसे यही क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन को चलिए आप करेंगे ट्राई या आपने इसको सॉल्व कर दिया है, बताइए जरा। हाँ जी देखें जरा, सॉल्व करते हैं जी इसको। क्या है हमारे पास में, x minus two equals to क्या लेंगे आप, x minus two y equals to क्या हो गया हमारे पास में, फोर। क्लियर है जी। और इसी तरीके से x y का टर्म ले लें आप, three x plus four y equals to two. आप बताइए कि आपके कॉफिशिएंट ना तो x के कॉफिशिएंट आपके इक्वल हैं और नहीं y के कॉफिशिएंट आपके इक्वल हैं। तो मेरे प्यारे आप किसी एक का कॉफिशिएंट तो आप इक्वल आपको करना पड़ेगा। x का करना चाहेंगे y का, y का, क्योंकि डिफरेंट साइन है तो हमें फिर साइन चेंज करना नहीं पड़ेगा, है ना। अब y का भी क्या ही चेंज करना, आप देखिए चार है तो इसको भी चार बनाने के लिए दो से गुणा करना पड़ेगा, है ना। तो बस एक काम कर दीजिए, सबको आप क्या करो, दो से गुणा ही कर दो। तो क्या आपके पास में आ गया, ये आपका हो जाएगा टू एक्स और ये आपका हो जाएगा माइनस फोर वाई और ये आपका हो जाएगा एट। ये दो इक्वेशन हो गया, दोनों इक्वेशन को आप ऐड कर दें इक्वेट करते हुए, और आपके पास में five x equals to ten and x equals to आपके पास में टू। क्लियर है। अब x की वैल्यू टू है तो आप किसी में भी आप वैल्यू रख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपके पास में क्या है, three x plus four y equals to two, तो x की वैल्यू टू रखेंगे आप तो थ्री और x की value two plus four y equals to two, ये मल्टीप्लाई होके six plus four y equals to two, और ध्यान रखिएगा प्लस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, तो टू माइनस सिक्स हो जाएगा प्लस का साइन, तो फोर वाई और दो डिफरेंट साइन है तो माइनस हो जाएगा आपका फोर और बड़ी संख्या का चिन्ह लग जाएगा, y equals to minus four by four and equals to minus one. Clear है जी। तो y की वैल्यू क्या आई आपकी, माइनस वन आई, तो एक्स वाई तो निकाल लिया आपने।
अब बताइए एक्स, एक्स या वाई का किसी से कोई रिलेशन है यहाँ पर? यहाँ जेड डब्ल्यू है, यहाँ भी जेड डब्ल्यू है और एक्स वाई एक्स वाई, तो ठीक है, दो equation Z W Z W Z W निकालते हैं अब हम। क्या है हमारे पास में? Z plus W, Z plus W equals to 5 and 2z minus W equals to minus five. तो प्यारे ये तो बहुत आसान हो गया, ऑलरेडी कोफिशिएंट इसका इक्वल है और डिफरेंट साइन भी है, तो खत्म करो यहीं पर इसको। तो ये प्लस होकर के क्या हो जाएगा, three z equals to zero and z equals to क्या आ जाएगा, zero by three and z equals to क्या आ जाएगा आपका जीरो। क्लियर है जी, जेड की वैल्यू जीरो। अब आप इक्वेशन में जेड की वैल्यू रख देंगे तो वाई की, तो डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, डब्ल्यू की वैल्यू 5 आ जाएगी। तो ये आपके पास में डब्ल्यू की वैल्यू है, ये जेड की वैल्यू है और ये आपके पास में वाई की वैल्यू है और आपके पास में ये एक्स की वैल्यू है। क्लियर है जी, समझे? तो 2 माइनस 1 0 एंड 5। क्लियर है जी, क्लियर है जी? कोई डाउट? डाउट है तो पूछिए। आगे चलें, आगे बढ़े। अब जैसे आपके पास में ये है तो ये तो बहुत बेसिक सवाल है, इतने बेसिक सवालों को लेंगे नहीं। जैसे कि आपको ए मैट्रिक्स गिवन है, बी मैट्रिक्स गिवन है एंड सी मैट्रिक्स गिवन है। Find each of the following A plus B आपके पास में है, ठीक है। आप ये तो निकाल सकते हो ना, आप ए और बी को प्लस कर सकते हैं। सेम क्वेश्चन में आप A plus B minus C कर सकते हैं, आपके प्रैक्टिस के लिए दे दिया ये। आप टू ए माइनस सी कर सकते हो आप, इजी है। तो ये सवाल इसकी हम बात नहीं करेंगे। आप two B minus three C कर सकते हो, ए मैट्रिक्स को सबको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, सी मैट्रिक्स को सबको 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे and two B minus C, आप sorry two B minus C ना, तो बी मैट्रिक्स को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, सी मैट्रिक्स को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। डन, ये हो जाएगा। अगर आपका डाउट है तो आप मुझे रोक दीजिएगा। देखिए सिमिलर क्वेश्चन ऑलरेडी हमारा हो चुका है, अभी हमने ऐसा ही क्वेश्चन करा है। Calculate A B, can you calculate B A? सवाल पूछ रहा है क्या बी ए कैलकुलेट कर सकते हो आप? तो अगर बी का अगर मैं ऑर्डर बोलूं तो बी का ऑर्डर क्या है आपका 2 2, और ए का ऑर्डर क्या है आपका 3 2। क्लियर है जी? तो आपको मैंने क्या कहा कि फर्स्ट का कॉलम एंड सेकंड का आपका नंबर ऑफ रो इक्वल होने चाहिए। क्या ये इक्वल है? ये नहीं है, तो ये कभी भी बी इंटू ए नहीं हो सकता है। क्लियर है जी? ये बात मैंने आपको बताया था ना आपको, क्लियर है?
तो आपके पास में जो है ये इक्वल होने चाहिए। अगर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फर्स्ट का number of columns and second का नंबर ऑफ रो इक्वल होना चाहिए, तभी मल्टीप्लाई पॉसिबल, अदरवाइज मल्टीप्लाई नहीं होगा। क्लियर है जी? अब बात करते हैं कि ए और बी मल्टीप्लाई होगा तो ए का ऑर्डर क्या है। अगर मैं ए बी की बात करता हूं तो ए का ऑर्डर क्या है, ए का ऑर्डर थ्री टू है और बी का ऑर्डर क्या है आपका टू और टू है। तो बिल्कुल जी यहां पर ये इक्वल हो गया है, तो ये आपका मल्टीप्लाई हो सकता है। तो आप ए इंटू बी तो निकाल ही सकते हैं, आपको मल्टीप्लाई करना सिखाया है। सर प्रेजेंट कैसे करना है? Question number sir second question का फिफ्थ पार्ट, ये तो फोर्थ पार्ट है, ये फिफ्थ पार्ट यही है शायद ये। हाँ, तो इसमें आप, इसमें आपको ये मैंने लास्ट क्लास में आपको ये बताया था कि इसमें नंबर ऑफ जो है फर्स्ट जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो फर्स्ट का number of column and second का नंबर ऑफ रो इक्वल होता है, तभी मल्टीप्लाई होता है, अदरवाइज मल्टीप्लाई नहीं होता है। तो आपको बस आपको ए इंटू बी करना था और बस इसमें आपको यही चीजें लिखनी थी। क्लियर है जी? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को तो पूछ लीजिए। अब एक क्वेश्चन है जैसे कि आपके पास में ये जरा देखो आप, क्या है आपका ए क्यूब, इसको नहीं तो चलिए नेक्स्ट क्लास में मैं करवाऊंगा। ये आप में से कितने बच्चों का हो गया है? A cube minus six A square plus seven A plus two I, ये कितने बच्चों का हो गया है? ए मैट्रिक्स आपको गिवन है, ये कितने स्टूडेंट का हो गया बताइए जरा। ए क्यूब कैसे करेंगे आप पहले बताओ। ए इंटू ए कर सकते हो आप, ये कर सकते हो ना, A into A matrix, A को ए से मल्टीप्लाई। अब जो रिजल्ट आएगा उसको वापस ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ए क्यूब का तो मतलब यही होता है ना आपका। तो पहले ए इंटू ए कर दो, जो रिजल्ट आएगा फिर उसको ए से मल्टीप्लाई कर दो। ए स्क्वायर आपने पहले कर रखा था, वो रिप्लेस करना है सेवन ए और टू आई, आई का मतलब क्या है, सबके सब क्या है ये थ्री थ्री का है ना। तो एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपका होता क्या है, जिसके डायगोनल पर क्या होता है, वन होता है। क्लियर है जी? तो ये आपका आई हो गया। तो बस आपको यहां पर आपको सॉल्व करना है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन को आप एक बार सॉल्व कीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में मैं इसको सॉल्व करवाऊंगा अच्छे से। अब आप मुझसे पूछिए क्या पूछ रहे हैं। अब आप मुझसे पूछ सकते हैं क्या है। देखिए डियर, आपका जो है ना कोर्स है जो लॉन्च होने वाला है, सारे ग्रेजुएशन वाले बच्चे उस पर टूट के पड़े हुए हैं, वो है मैथ्स और रीजनिंग का कोर्स। ठीक है, मैथ्स और रीजनिंग जो है मैं किस किस में कवर करवाने वाला हूं, इसको जो है मैं एक गवर्नमेंट जॉब के लिए कवर करने वाला हूं। सिलेबस सेम ही रहेगा, सेम बुक पढ़ेंगे आप। गवर्नमेंट जॉब में क्या क्या हो सकता है? गवर्नमेंट जॉब में आपका बैंक, गवर्नमेंट जॉब में आपका रेलवे, गवर्नमेंट जॉब में आपका एसएससी, और एसएससी के अंदर ही वो आते हैं जो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर और आप जो भी बात कर रहे हैं सब एसएससी के अंदर आते हैं। और आपका दूसरा हो गया आपका कैट, ठीक है। ये दोनों चीजें मैं आपका जो है ये लेके चलूंगा। और इसमें मैंने आपको बता दिया कि वन ईयर तक तो आपकी लाइव क्लासेस रहेंगी, कोर्स आप ड्यूरेशन मैक्सिमम वन ईयर है, लेकिन आपका मुझे मालूम है कि एक साल में तो अभी आप जो है ग्रेजुएट होंगे, फिर कैट का एग्जाम अगले साल जो है, नहीं सॉरी इसी साल जो है नवंबर दिसंबर में है, लेकिन फिर आपका नेक्स्ट ईयर के लिए प्लान कर रहा हूं और मुझे मालूम है गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कुछ कमी ज़्यादा रह जाएगी, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ वन ईयर प्लस दे रहा हूँ अभी, क्योंकि आप का एग्जाम डेफिनेटली निकल जाएगा। अगर उन्नीस बीस का फर्क हो गया तो एक साल प्लस और दे रहा हूं, जिससे कि फिर तो गारंटीड आपका पेपर रुके ही नहीं। तो ग्रेजुएट होते होते कहीं ना कहीं आपका करियर भी बन जाए, अर्निंग अब आपके शुरू हो जानी चाहिए ग्रेजुएट होते होते। क्लियर है जी? अब बात करते हैं कि भैया इसके अंदर जो है वैकेंसी कितनी होती है और इसके अंदर सैलरी, ये सबसे होता है, सैलरी क्या होती है और पोस्ट क्या होता है और इसके अंदर प्रमोशन वगैरह क्या होता है, ये सवाल है। इसके ऊपर एक वीडियो मैं बना दूंगा जल्दी से ही, आप इस चीज को देख लीजिएगा। बात करते हैं डेमो की, तो प्यारे डेमो की मैं वीडियो एक फोल्डर आपके ही इसमें बना डाल देता हूं और इसमें आप जो है कर लीजिएगा, ठीक है, डेमो देख लीजिएगा। ठीक है जी, मिलते हैं फिर अगली कक्षा में। हाँ, जेके ठकराल के बुक सही है, आप जेके ठकराल के बुक से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। इसका आंसर तो अभी मेरे को, चलो मैं इसका आंसर अपलोड कर दूंगा जब आपका, आप एक बार मैच कर लीजिएगा, ठीक है ना। आंसर मैं अपलोड करवा देता हूं, ठीक है जी, फिर आप मैच कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। कोई डाउट कोई क्वेरी तो प्लीज पूछिए।